Hello friends, welcome to my YouTube channel Chem Catalysis. Today we will discuss about the kinetics of complex reactions. Okay, complex reactions में हमारे पास क्या कुछ आ जाता है? हमारे पास Consecutive reactions आ जाती हैं। ओके, एंड नेक्स्ट हमारे पास आ जाता है parallel reactions. ओके, पहले हम कर रहे हैं kinetics of consecutive reactions. Yes, consecutive reactions कौन सी होती हैं? जैसे हमारे पास ए से कोई प्रोडक्ट बन रहा है बी। ओके, अब ये प्रोडक्ट बी ना एक रिएक्टेंट का काम करेगा और इससे एक नया प्रोडक्ट बन जाएगा सी। ओके, इन रिएक्शंस को हम बोलते हैं Consecutive reactions. सपोज <clears throat> सपोज हमारे पास जो ए से बी का रेट कांस्टेंट है वो के वन है, बी से सी का रेट कांस्टेंट के टू है। ओके, ए से बी का के वन है एंड बी से सी का के टू है। सो अगर हम निकालें minus D A upon D T, minus D A upon D T किसके इक्वल आ जाएगा? K one into concentration of A. Okay, K one into concentration of A. So हमने कल निकाला ही था, अगर हमने कॉन्सेंट्रेशन निकालनी है कि minus D A upon A is equal to K one D T आ जाएगा हमारे पास। ओके, सो अगर हम इंटीग्रेट करेंगे इनको तो हमारे पास क्या आ जाएगा? A is equal to A naught e raise to power minus K one T. Okay, ये हमारे पास ए की कॉन्सेंट्रेशन आ गई after time T. Okay, A is equal to A naught e raise to power minus K one T. अब अगर हमने D B by D T निकालना है, D B by D T, okay, हमने बी की कॉन्सेंट्रेशन निकालनी है, सो उसके लिए हमें क्या निकालना पड़ेगा? D B by D T. D B by D T अब देखो किसके इक्वल आएगा। अगर हम इस रिएक्शन को देखें, फर्स्ट रिएक्शन को, तो D B by D T किसके इक्वल आएगा? K one into concentration of A. Okay, अगर हम सेकेंड रिएक्शन को देखें तो D B by D T किसके इक्वल, अब रिएक्टेंट का काम कर रहा है, सो नेगेटिव साइन आएगा। ओके, ये मैंने फर्स्ट वीडियो में बता रखा है आपको, अगर आपको मतलब नहीं आया अभी तक तो फर्स्ट वीडियो दोबारा देखो। Okay, K one A minus K two concentration of B. Okay, so अब इसको अगर हम लिखें D B by D T plus K two B is equal to K one A naught e raise to power minus K one T. हमने क्या किया, ए की वैल्यू पुट कर दी। ओके, सो अब देखो ये हमारे पास क्या होता है, एक मैथमेटिक्स में फॉर्मूला होता है। अगर हमारे पास D Y upon D X plus P Y is equal to Q O, okay, अगर हमने इसको सॉल्व करना है तो जो इसका सोल्यूशन होता है वो होता है y into e raise to power integration P d x is equal to integration of Q e raise to power integration P d x d x. Okay, ये होता है हमारे पास इसका सोल्यूशन। अगर हम ये चीज़ लगाएं ना यहाँ पे, सो यहाँ पे हमारे पास पी क्या आ जाएगा, D Y by D x, Y क्या है बी, ओके, वाई क्या है हमारे पास बी है, पी हमारे पास क्या है के टू है, एंड क्यू हमारे पास क्या है K one A A naught e raise to power minus K one T. Okay, अगर आप ये इक्वेशन लगा के सॉल्व करते हो ना तो आपके पास मैं सीधा रिजल्ट लिख रही हूँ बिकॉज हमें रिजल्ट्स की ही ज़रूरत है, ये डेरिवेशन नहीं आएगी एग्जाम में। ओके, सो आपके पास ना बी की कंसनट्रेशन आ जाएगी, बी की concentration is equal to K one A naught divided by K two minus K one e raise to power minus K one T minus e raise to power minus K two T. Okay, ये आपके पास आ जाएगी बी की कंसनट्रेशन। ओके, इसको याद कैसे रखना है, देखो आपने अगर नीचे के टू माइनस के वन लिखा है, अगर नीचे आपने के टू माइनस के वन लिखा है तो जो e raise to power K two होगा ना वो सेकंड टर्म आएगी, वो नेगेटिव के बाद में आएगा, ऐसे याद रखो। अगर आपने यहाँ पे के टू पहले लिखा है तो ई रेज टू पावर में बाद में आएगा, अगर पहले आप के वन लिखते हो तो के वन नेगेटिव के बाद में आएगा। ओके, सो ये हो गई हमारे पास बी की कॉन्सेंट्रेशन। अगर हम सी की कॉन्सेंट्रेशन निकालें तो हम देखें जो हमारे पास इनिशियल कॉन्सेंट्रेशन है, ओके, ए नोट है, वो किसके इक्वल है, ए, अब ए कितना बचा हुआ है at time T, plus B कितना बन गया, प्लस सी कितना बन गया। ओके, इन तीनों का सम ए नोट के बराबर आ जाएगा क्योंकि ए नोट से ही बना है ना ये तीनों चीज़ें। ओके, सो अब देखो अगर हमने सी की कॉन्सेंट्रेशन निकालनी है तो सी की कॉन्सेंट्रेशन कैसे आएगी, ए नोट माइनस ए की कॉन्सेंट्रेशन माइनस बी की कॉन्सेंट्रेशन। ओके, सो अगर आप यहाँ से सी की कॉन्सेंट्रेशन निकालोगे ना वो आपके पास आ जाएगी A naught minus A naught, A naught minus A naught upon K two minus K one into. अब देखो आपने पहले के टू लिखा है ना तो बाद में आएगा K two e raise to power में। सो पहले क्या आएगा हमारे पास, e raise to power minus K one T, okay, minus e raise to power minus K two T. अब देखो यहाँ पे तो जो रेट कांस्टेंट था ऊपर अकेला के वन था, बिकॉज हमारे पास बी के कंसनट्रेशन देख रहे हैं, बी अकेला के वन पे ही डिपेंडेंट है, ओके, के वन से ही बन रहा है। अब देखो यहाँ पे जो सी है वो के वन से भी बन रहा है, के टू से भी बन रहा है, तो हम, हम हमारे पास ना दोनों के वन एंड के टू आने चाहिए। ओके, सो अगर आपने यहाँ पे के वन है तो यहाँ पे के टू आ जाएगा, अगर यहाँ पे के टू है तो यहाँ पे के वन आ जाएगा। ओके, ये मैं मतलब मैं एक ट्रिक बता रही हूँ याद रखने के लिए, अगर आपको वैसे याद हो रहा है फॉर्मूला तो वेल एंड गुड है, अगर नहीं याद हो रहा तो आपको ये ट्रिक यूज़ करनी है कि अगर आप पहले के टू लिख रहे हो नीचे तो e raise to power K two बाद में आएगा। ओके, अगर ई रेज टू पावर में के टू है तो इसका जो हमारे पास कोफिशिएंट होगा वो के वन होगा। ओके, सो ये होती है हमारे पास ए की कॉन्सेंट्रेशन, बी की कॉन्सेंट्रेशन, सी की कॉन्सेंट्रेशन। ओके, सो हमें यही रिजल्ट चाहिए, सो मैं रिजल्ट लिख लेती हूँ यहाँ पे के लिए। ए की कॉन्सेंट्रेशन आ गई हमारे पास, बी की आ गई एंड सी की कॉन्सेंट्रेशन आ गई। ओके, यस, ए की कॉन्सेंट्रेशन क्या आई, A naught e raise to power minus K one T, B की कॉन्सेंट्रेशन क्या आई, K one A naught divided by K two minus K one e raise to power minus K one T minus e raise to power minus K two T. Okay, C की कॉन्सेंट्रेशन क्या आएगी हमारे पास, A naught minus A naught upon K two minus K one K two e raise to power minus K one T minus K one e raise to power minus K two T. Okay, ये हमारे पास आ गई ए की कंसनट्रेशन, बी की कंसनट्रेशन एंड सी की कंसनट्रेशन। आपको ना ये पूछा जा सकता है, ओके, बी की कंसनट्रेशन आफ्टर टाइम टी बताओ, तो आपको ये याद होना चाहिए फॉर्मूला। ओके, सो अब देखो अगर हम ग्राफ प्लॉट करें, ए की कंसनट्रेशन, बी की कंसनट्रेशन, सी की कंसनट्रेशन वर्सेस टाइम। ओके, अगर हम ए की कंसनट्रेशन देखें तो ये एक्सपोनेंशियली डिक्रीज होती जाएगी। ओके, ए की कंसनट्रेशन क्या होगी, एक्सपोनेंशियली डिक्रीज होती जाएगी। ओके, ये हमारा ए के लिए। अब अगर हम बी को देखें, बी पहले ए से बनेगा, ओके, फिर बी सी में कन्वर्ट होगा, मीन्स पहले बी की कंसनट्रेशन इंक्रीज होगी फिर डिक्रीज होगी। ओके, सो पहले बी, पहले तो हमारे पास क्या है, बी की अमाउंट ज़ीरो होगी, सो ये बनेगा, ये बनेगा और हो सकता है ये ए की कंसनट्रेशन के बराबर पहुंच जाए। ओके, मीन्स ये मैक्सिमम हो जाए, सो ये हो जाएगी हमारे पास बी, बी के लिए ये वाला प्लॉट है। ओके, अगर हम सी की बात करें, सी तो बढ़ता ही जाएगा, सी ऐसे तो है नहीं कि सी आगे किसी चीज़ में कन्वर्ट हो रहा है। ओके, सो अगर हम सी की बात करें तो सी की कॉन्सेंट्रेशन क्या है हमारे पास, इंक्रीज ही होती जाएगी, सी की कॉन्सेंट्रेशन इंक्रीज ही होती जाएगी। ये ग्राफ किसके लिए, सी के लिए। ओके, सो ये एट टाइम टी हमारे पास तीनों के ग्राफ आते हैं, ए का, बी का एंड सी का। ओके, अब हम देखते हैं कि अगर हमने निकालना है K one is greater than greater than K two. Okay, हमारे पास ये रिएक्शन थी ए से बी से सी, ये रेट कांस्टेंट के वन था, ये रेट कांस्टेंट के टू था। ओके, अगर हमने K one greater than greater than K two ले लिया, ओके, तो हमारे पास सी की कॉन्सेंट्रेशन क्या बन जाएगी, सी की कॉन्सेंट्रेशन क्या बन जाएगी, A naught minus A naught one minus e raise to power minus K two T. Means जो हमारी सी की कॉन्सेंट्रेशन है ना वो अकेली के टू पे डिपेंड करेगी। ओके, आप यहाँ पे सोल्व कर लेना, आप क्या करना K one greater than greater than K two कर लेना, मीन्स के वन बड़ा है, ओके, सो के टू को नेग्लिजिबल ले लेना। यहाँ पे के वन बड़ा है तो e raise power minus K one T क्या हो जाएगा, नेग्लिजिबल हो जाएगा। ओके, यहाँ से आप सी की कॉन्सेंट्रेशन निकालोगे तो आपके पास ये आ जाएगी। एंड सिमिलरली अगर आप K two greater than greater than K one करोगे तो आपके पास सी की कॉन्सेंट्रेशन आ जाएगी A naught minus A naught one minus e raise to power minus K one T. Okay, so अब देखो K one greater than greater than K two का क्या मतलब है कि जो हमारे पास बी बन रहा है ना, बी तेज़ी से बन रहा है लेकिन ख़त्म स्लो हो रहा है। बी बन तो तेज़ी से रहा है लेकिन ख़त्म स्लो हो रहा है। मीन्स अगर हम K one greater than greater than K two के लिए ग्राफ प्लॉट करें अगर हम K one greater than greater than K two के लिए ग्राफ प्लॉट करें तो ग्राफ कैसा आएगा? ए तो डिक्रीज होता ही जाएगा एक्सपोनेंशियली। ओके, जो हमारे पास बी है, बी बन तेज़ी से रहा है बट ख़त्म स्लो हो रहा है, मीन्स ये एक टाइम पे आके मैक्सिमम पे रीच कर जाएगा। मीन्स जितना ए था ना हमारा वो ए नोट पे रीच कर जाएगा। ओके, फिर डिक्रीज होना स्टार्ट हो जाएगा। यहाँ पे क्या है हमारा बी मैक्सिमम। ओके, मीन्स जो बी की अमाउंट है ना वो मैक्सिमम पहुँच गई है, क्योंकि इसी केस में ही पॉसिबल है बी को मैक्सिमम पहुँचना K one greater than greater than K two में। ओके, सो सी है, सी तो हमारा बनता ही जाएगा। ओके, ये सी के लिए, ये बी के लिए, ये ए के लिए। ये है case K one greater than greater than K two. अगर हमारे पास K two greater than greater than K one है, ओके, अगर हमारे पास K two greater than greater than one K one है, मीन्स सेकंड स्टेप फास्ट है, बी जल्दी से ख़त्म हो रहा है, बन स्लो हो रहा है, मीन्स जब भी बना तभी ख़त्म हो गया, जब भी बना तभी ख़त्म हो गया। अगर हम ग्राफ प्लॉट करें A B C versus T, okay, so A का तो वही फंडा रहेगा हमारा। ओके, जो हमारे पास बी है ना, जैसे ही बना वैसे ही ख़त्म हो गया। सो जो बी है वो थोड़ा सा ही बन पाता है बस। हम इसे शो कर देते हैं बी की, बी की लाइन को, ये बी की है, ये ए की है। ओके, बी जैसे ही बन रहा है बस वैसे ही ख़त्म हो रहा है, मीन्स एक कॉन्स्टेंट सी अमाउंट रह रही है बी की। ओके, सो जो सी है हमारे पास, सी तो बनता ही जा रहा है। ओके, ये हमारे पास सी की कर्व है। सो ये ग्राफ भी पेपर में पूछे जाते हैं कि अगर K one greater than greater than K two का केस है तो ग्राफ कैसा आएगा, तब आपने जो बी है उसको मैक्सिमम पे पहुंचाना है, मैक्सिमम पे दिखाना है। बट अगर K two greater than greater than K one है तो बी तो जैसे ही बन रहा है वैसे ही ख़त्म हो रहा है, मीन्स बी की जो हमारे पास बी का जो ग्राफ आएगा वो थोड़ा सा ही ऊपर दिखाना है आपने। ओके, सो अब हम देख रहे हैं, अब हम नेक्स्ट देख रहे हैं कि B maximum and T maximum. Okay, B maximum and T maximum. B maximum and T maximum का मतलब क्या है? B max and T max. B max and T max का मतलब क्या है? टी मैक्स है हमारे पास वो वाला time, the time when B has reached maximum concentration. Okay, when B has reached maximum concentration means B max. जब B की concentration B max बन जाती है वो वाला टाइम होता है T max. ओके, सो अगर आप T max की वैल्यू निकालोगे, ओके, अगर आप T max की वैल्यू निकाल रहे हो, T max की वैल्यू कैसे निकलेगी? आपके पास D B by D T होगा। ओके, जो D B by D T है ना उसको हम ज़ीरो को पुट, हम उसको क्या करेंगे, ज़ीरो पुट कर देंगे, क्योंकि जब भी हमने मैक्सिमम मिनिमम निकालना हो तो हम क्या करते हैं, उसके विद रिस्पेक्ट टू डेरिवेटिव को ज़ीरो रख देते हैं। ओके, बिकॉज मैक्सिमा पे क्या होता है, डेरिवेटिव ज़ीरो को अप्रोच कर जाता है। ओके, सो वहाँ से अगर आप टी मैक्सिमम निकालोगे तो वो आपके पास आ जाएगा one upon K two minus K one ln of K two upon K one. Okay, T max है one upon K two minus K one ln of K two upon K one.
आप पहले के टू लिख रहे हो तो ऊपर के टू आएगा। ओके, अगर आप पहले K one minus K two लिख रहे हो, मीन्स पहले के वन लिख रहे हो तो ऊपर के वन लिखना। ओके, सो पहले के टू है तो ऊपर के टू। अगर आप बी मैक्स निकालोगे, टी मैक्स की वैल्यू पुट करके अगर आप बी मैक्स निकालोगे, वो आपके पास आ जाएगा K two upon K one raise to power K two upon K one minus K two. Okay, ये है हमारे पास बी मैक्स। ये वैल्यूज़ आपसे डायरेक्ट पूछी जाती हैं पेपर में। आपको रेट कांस्टेंट दे देते हैं, फर्स्ट रिएक्शन का रेट कांस्टेंट दे देंगे, सेकंड रिएक्शन का रेट कांस्टेंट दे देंगे, आपसे T max and B max पूछेंगे। ओके, काफ़ी बार एग्जाम में आया हुआ है, आपने आपको बस फॉर्मूला याद रखना है सिर्फ और सिर्फ। Okay, T max and B max का फॉर्मूला याद रखना है। ओके, नेक्स्ट अब हम कर रहे हैं parallel reactions. Okay, parallel reactions, parallel reactions में क्या होता है? Parallel reactions, यस, इसी में ही एक बात और याद रखो, जैसे हमारे पास जो के ओवरऑल है, मीन्स जो रेट कांस्टेंट है, ओके, जैसा भी हमारे पास आया रेट कांस्टेंट, अगर सपोज वो रेट कांस्टेंट हमारे पास आ गया K overall K one divided by K two, suppose ये रेट कांस्टेंट आ गया। ओके, सो ए से बी जा रहे हैं हम, बी से सी जा रहे हैं। ओके, इस स्टेप का के वन है, इस स्टेप का के टू है। अगर इस स्टेप की एक्टिवेशन एनर्जी ई वन है, इस स्टेप की एक्टिवेशन एनर्जी ई टू है, तो जो हमारे पास ई ओवरऑल होता है, अगर हमने ई ओवरऑल निकालना है, ओके, वो कैसे निकालेंगे? देखो के ओवरऑल इसके इक्वल है, ओके, बट अगर हम आर्हेनियस इक्वेशन से देखें तो के हमारे पास किसके इक्वल होता है? K is equal to A E raise to power minus E A upon R T. Okay, ये हमारे पास के की वैल्यू होती है। अगर हम के की वैल्यू यहाँ पे लगाएं तो हमारे पास क्या आ जाएगा? के ओवरऑल, के ओवरऑल किसके इक्वल आ जाएगा? A overall E raise to power minus E overall divided by R T is equal to A one E raise to power minus E one upon R T divided by A two E raise to power minus E two upon R T. Okay, so अगर आप कंपेयर करो, आप ए ओवरऑल जो हमारे पास, अगर हम ए को कंपेयर करें तो हमारा ए ओवरऑल किसके इक्वल आ गया? A one divided by A two. Okay, अगर हम ई की टर्म्स को कंपेयर करें, ओके, ई की टर्म्स को कंपेयर करें तो हमारे पास minus E overall divided by R T किसके इक्वल आ गया? Minus E one upon R T plus E two upon R T. Okay, R T से आर टी कैंसिल हो गया, हमारे पास ई ओवरऑल क्या आ गया? E one minus E two. Okay, आपसे मतलब ये भी काफ़ी बार क्वेश्चन आया हुआ है, जैसे ही आपके पास के ओवरऑल निकाला आपने, मीन्स रेट निकाला, okay, rate is equal to K into something concentration आ गया। ओके, वो जो के होता है ना उसको हम ओवरऑल रेट कांस्टेंट बोलते हैं। वो overall rate constant K one, K two, K three जितने भी आपके पास रिएक्शन होंगे उसकी टर्म्स में आ जाएगा। सो, वहाँ से आप ई ओ, ई ओवरऑल कैसे निकालोगे? जो भी न्यूमिनेटर में होगा उसकी ई तो आपने पॉजिटिव लेनी है, जो डिनोमिनेटर में होगा उसकी ई आपने नेगेटिव में लेनी है। ओके, सो यहाँ पे हमारे पास ई ओवरऑल क्या बन गया? E one minus E two. Okay, yes, अगर आपके पास देखो यहाँ पे सपोज के वन का स्क्वायर है, Okay, यहाँ पे क्या है, के वन का स्क्वायर। सो ये जो स्क्वायर होता है ना, ये किस में आ जाता है, सपोज हमारे पास है K overall is equal to K one square upon K two है। सो इसके लिए ई ओवरऑल किसके बराबर आएगी, अगर आप ऐसे ही कैलकुलेट करोगे ई ओवरऑल आपके पास आ जाएगा two E one minus E two. जो पावर होती है ना वो कोफिशिएंट में आ जाती है, आप ऐसे ही कैलकुलेट करना आपके पास इतना आ जाएगा two E one minus E two. Okay, so जितने भी पावर होगी वो कोफिशिएंट में आ जाएगी। ओके, अगर आपके पास के ओवरऑल है two K one divided by K two, okay, अगर आपके पास के ओवरऑल इतना है मीन्स कोई कोफिशिएंट है साथ में। ओके, अगर आपके पास कोफिशिएंट है साथ में तो वो आपने ई ओवरऑल में नहीं लिखना, E overall is equal to E one minus E two ही आएगा। ओके, अगर आपके पास कोई कोफिशिएंट है वो अगर आप ऐसे ही सॉल्व करके देखोगे ना वो आपके पास रिजल्ट इतना ही आ जाएगा। ओके, सो मैं बार बार सॉल्व नहीं कर रही यहाँ पे, आप खुद, मैंने एक सॉल्व करके दिखा, दिखा दिया, आप बाकी खुद सॉल्व करो। ओके, अगर कोई हमारे पास पावर है वो कोफिशिएंट में आ जाती है, अगर कोफिशिएंट है वो हमने साथ में नहीं लिखना ई ओवरऑल में। ओके, ये होता है हमारे पास, अ, अगर हमने हमारे पास क्या है रेट कांस्टेंट आ गया ओवरऑल, वहाँ से हम ई ओवरऑल कैसे निकालेंगे। Okay, E overall means overall kinetic energy, total, uh, sorry kinetic energy नहीं, एक्टिवेशन एनर्जी। ओके, नेक्स्ट अब हम कर रहे हैं parallel reactions, kinetics of parallel reactions. Yes, parallel reactions का मीनिंग क्या है, जैसे हमारे पास ए से कोई प्रोडक्ट बन रहा है बी, सेम टाइम पे ए से हमारे पास सी प्रोडक्ट भी बन रहा है। ओके, ए से बी भी बन रहा है, ए से सी भी बन रहा है। ओके, सो इसका रेट कांस्टेंट के वन है, इसका रेट कांस्टेंट के टू है। ओके, सो अगर हम D A by D T निकालें, minus D A by D T, minus D A by D T, वो किसके इक्वल होगा, K one into A plus K two into A, means K one plus K two into A होगा, K one plus K two into A. Okay, यहाँ पे क्या है हमारे पास minus D A upon D T. वैसे ही अगर आप इंटीग्रेशन करके सॉल्व करोगे तो आपके पास ए की कॉन्सेंट्रेशन कितनी आ जाएगी, A is equal to A naught E raise to power minus K one plus K two, ये ब्रैकेट में इंटू टी। ओके, हमारे पास पहले क्या था, पहले हमारे पास एक बार में ही मतलब ए खत्म हो रहा था, तो हमने यहाँ पे एक ही रेट कांस्टेंट यूज़ किया हुआ था, के वन या के टू जितना भी हम ले रहे हैं। ओके, अब ए दो बार में ख़त्म हो रहा है, ए से बी भी बन रहा है, उसी टाइम पे ए से सी भी बन रहा है, सो दोनों रेट कॉन्स्टेंट्स हमारे पास आएंगे यहाँ पे। के वन प्लस के टू को हम बोलते हैं K overall. Okay, K one plus K two is equal to K overall. Okay, so हमारे पास ए की कॉन्सेंट्रेशन कितनी आ गई, A naught E raise to power minus K overall T.
A is equal to A naught e raise to power minus K overall T. Okay, so अगर आप यहाँ से बी की कॉन्सेंट्रेशन निकालोगे एंड सी की कॉन्सेंट्रेशन निकालोगे, ओके, बी की कॉन्सेंट्रेशन आपके पास, आप, आपको ना सिर्फ रिजल्ट्स ही याद रखने हैं। ओके, मीन्स आपको कोई भी डेरिवेशन याद रखनी नहीं है पेपर के लिए, सिर्फ और सिर्फ रिजल्ट्स याद रखने हैं। सो बी की कॉन्सेंट्रेशन अगर आप निकालोगे वो आ जाएगी K one A naught upon K one upon K overall A naught minus A naught e raise to power minus K overall T. Okay, ये क्या है हमारे पास, ये ए नोट है, ये क्या है A, A naught minus A क्या होता है, जितना डिकम्पोज हो गया, जितना ख़त्म हो गया। ओके, सो हम, हम इसको और क्या लिख सकते हैं, K one upon K overall into A decompose, जितना डिकम्पोज हो गया। ओके, जितना हमारे पास ए डिकम्पोज हो गया वही होता है ना ए नोट माइनस ए, ये ए ही तो है। ओके, सिमिलरली अगर आप सी निकालोगे, सी क्या आ जाएगा, K two upon K overall A naught minus A naught e raise to power minus K overall T. बस डिफरेंस क्या है, यहाँ पे ऊपर के वन आया है क्योंकि ए से बी बन रहा है उसका रेट कांस्टेंट के वन है। ये जब हम सी की कॉन्सेंट्रेशन निकाल रहे हैं तो यहाँ पे के टू आ रहा है, because जब हम ए से सी जा रहे हैं तो के टू रेट कांस्टेंट यूज़ हो रहे हैं। ओके, सो यहाँ पे क्या आ जाएगा, K two upon K overall into A decomposed. Okay, ये बी की कॉन्सेंट्रेशन है, ये सी की कॉन्सेंट्रेशन है, ये रिजल्ट्स याद होने चाहिए आपको, ए की कॉन्सेंट्रेशन, बी की कॉन्सेंट्रेशन एंड सी की कॉन्सेंट्रेशन। ओके, अगर आप बी की कॉन्सेंट्रेशन डिवाइड बाय सी की कॉन्सेंट्रेशन करते हो तो वो आपके पास क्या आ जाएगा, K one upon K two. B की कॉन्सेंट्रेशन डिवाइड बाय सी की concentration K one upon K two, ये भी पेपर में आया हुआ है। ओके, आपको रेट कॉन्स्टेंट दिए हुए हैं, आपसे पूछा गया है बी की रेशो पूछी गई है दोनों कॉन्सेंट्रेशन की। ओके, सो आपने सिंपली क्या करना है, डिवाइड करना है उन दोनों को। यस, नेक्स्ट हमारे पास आ जाता है यहाँ पे जो हमारे पास ई ओवरऑल होती है ना, ई ओवरऑल किसके इक्वल होती है, K one E one plus K two E two divided by K one plus K two. Okay, E overall is equal to K, K one E one plus K two E two divided by K one plus K two. ये भी आप वैसे ही निकाल सकते हो जैसे हमने पहले निकाला था। यहाँ पे के ओवरऑल किसके इक्वल है, K one plus K two. Okay, वहाँ पे तो हम हमारे पास क्या था, सॉरी Consecutive reactions में क्या था, के ओवरऑल हमें हमारे पास आता था। यहाँ पे तो के ओवरऑल हमेशा ही, ये जो मैंने के ओवरऑल लिखा है ये के, के ओवरऑल क्या है, K one plus K two. Okay, so K one plus K two है। यहाँ पे आप आर्हेनियस इक्वेशन लगाओगे, के ओवरऑल की वैल्यू पुट करोगे, के वन की, के टू की। ओके, जो ई रेज टू पावर में होंगी उन सबको क्या करोगे आप, कंपेयर करोगे तो आपके पास जो ई ओवरऑल है वो क्या आ जाएगी, K one E one plus K two E two divided by K one plus K two.
ओके, ये आपने सारी चीज़ें याद रखनी है, सारे रिजल्ट्स याद रखने हैं। ए की concentration A naught e raise to power minus K one plus K two into T, B की concentration K one upon K overall, A decompose और K one upon K overall, A naught minus A naught e raise to power minus K overall T, C की concentration K two upon K overall, A naught minus A naught e raise to power minus K overall T. Okay, फिर आ गया हमारे पास बी की कंसनट्रेशन अपॉन सी की concentration K one upon K two, E overall आ गया K one E one plus K two E two divided by K one plus K two. Okay, K overall हमारे पास क्या होता है, K one plus K two. ये सारा हमारे पास क्या है, पैरेलल रिएक्शंस के लिए। ओके, अब हम नेक्स्ट टॉपिक कर रहे हैं। नेक्स्ट टॉपिक करने से पहले अगर आपसे पूछा जाए कि percentage of B, percent yield of E, B कितना बनेगा, ओके, वो कैसे निकलेगा, K one divided by K one plus K two into hundred. अगर आपसे पूछा जाए परसेंटेज यील्ड ऑफ सी, वो कैसे निकलेगा, K two upon K one plus K two into hundred. Okay, B की percentage yield K one upon K one plus K two into hundred means K one upon K overall, and C की सी की अगर हमने परसेंटेज यील्ड निकालनी है वो क्या होगी, K two upon K overall. Okay, ये था हमारे पास पैरेलल रिएक्शंस। अब हम कर रहे हैं approximation methods. Okay, approximation methods, approximation methods क्या होते हैं और हम कहाँ पे यूज करते हैं approximation methods. Approximation methods, approximation methods में क्या होता है कि जैसे हमारे पास सपोज एग्जांपल है ए प्लस बी से सी बन रहा है, इसका जो रेट कांस्टेंट है वो के है। ओके, इक्विलिब्रियम में ये रिएक्शन। नेक्स्ट हमारे पास क्या है, सी से डी बन रहा है, इसका रेट कांस्टेंट है के वन। ओके, ये स्लो स्टेप है, ये फास्ट स्टेप है। मीन्स जो सी बन रहा है वो क्या है, फास्ट स्टेप है, बट ये क्या है, सी इक्विलिब्रियम में है रिएक्टेंट्स के साथ। ओके, रिएक्टेंट्स के साथ इक्विलिब्रियम में है। सो, अगर ऐसा आता है आपके पास, मीन्स सी जो इंटरमीडिएट है वो रिएक्टेंट्स के साथ इक्विलिब्रियम में है, तो हम जो रेट है वो कैसे निकालेंगे। यस, अगर हम रेट निकालें, रेट क्या होता है हमारे पास, रेट, रेट किसके इक्वल है, D D by D T. Okay, rate of formation of product वो किसके इक्वल है, के वन इंटू सी की कंसनट्रेशन, के वन इंटू सी की कंसनट्रेशन आ गया। ओके, बट सी क्या है हमारे पास यहाँ पे, सी इंटरमीडिएट है, इंटरमीडिएट की हमें कोई कंसनट्रेशन नहीं पता हो, कोई कंसनट्रेशन नहीं पता होती बीच में कितना बन रहा है, कैसे बन रहा है। ओके, बट यस, अगर हम सी की concentration in terms of reactants की कंसनट्रेशन निकाल लें तो हमारा पर्पस मतलब कि सक्सेसफुल हो जाएगा। बट देखो अगर हम हमने सी की कंसनट्रेशन निकालनी है, ओके, यहाँ पे देखो क्या है, ये इक्विलिब्रियम में है। सो इक्विलिब्रियम कांस्टेंट किसके इक्वल होता है, के। ये इक्विलिब्रियम कांस्टेंट है के, के किसके इक्वल है, प्रोडक्ट की कंसनट्रेशन डिवाइडेड बाय रिएक्टेंट्स की कंसनट्रेशन। ओके, सो यहाँ से हमारे पास सी की कंसनट्रेशन आ गई के ए की कॉन्सेंट्रेशन, बी की कॉन्सेंट्रेशन। ओके, यहाँ पे आप के को के इक्विलिब्रियम भी लिख सकते हो, के को आप के इक्विलिब्रियम भी लिख सकते हो। ओके, सो यहाँ पे हम rate is equal to K one into K equilibrium into A की कॉन्सेंट्रेशन एंड बी की कॉन्सेंट्रेशन। ओके, ए की कॉन्सेंट्रेशन, बी की कॉन्सेंट्रेशन। ये आपने ये वाला जो मेथड है प्री इक्विलिब्रियम में, ये हम, हम इसको बोलते हैं pre equilibration method, pre equilibration method. Okay, ये आपने तभी यूज़ करना है जब आपको डायनेमिक इक्विलिब्रियम में दिया हुआ है। ओके, मीन्स जो हमारा सी बन रहा है, कोई भी इंटरमीडिएट बन रहा है, वो रिएक्टेंट्स के साथ इक्विलिब्रियम में है, तब आपने ये वाला जो हमारे पास प्रोसीजर है ये फॉलो करना है, तभी हमारे पास क्या आ जाएगी, जो हमारे पास इंटरमीडिएट है उसकी कॉन्सेंट्रेशन निकाल सकेंगे। ओके, नेक्स्ट हमारे पास अप्रॉक्सीमेशन आती है steady state approximation. Steady state approximation, steady state approximation को हम SSA भी बोलते हैं। ओके, SSA. ये SSA हमने कब लगानी है, जैसे हमारे पास ए से बी बन रहा है, बी से सी बन रहा है, इसका रेट कांस्टेंट के वन है, इसका रेट कांस्टेंट के टू है। ओके, ये हमने कब लगाना है, जब हमारे पास K two greater than greater than K one हो। ओके, मीन्स जो बी खत्म हो रहा है ना वो बहुत जल्दी खत्म हो रहा है, जैसे ही बन रहा है वैसे ही खत्म हो रहा है। ओके, इसको हम बोलते हैं कि जो बी है, B is in transient state. Okay, B is in transient state means बहुत थोड़े टाइम के लिए बन रहा है बी। ओके, तब हम मीन्स जो बी की कॉन्सेंट्रेशन है ना, मीन्स हम ले सकते हैं उस छो-, छोटे टाइम के लिए कि बी की कॉन्सेंट्रेशन चेंज नहीं हो रही। ओके, सो हम क्या करते हैं, D B by D T को ज़ीरो के इक्वल रख देते हैं। Okay, D B by D T को ज़ीरो के इक्वल लिख देते हैं, और हम कह सकते हैं कि D by D T of intermediate, okay, D by D T of intermediate is equal to zero. SSA में हमने SSA कब यूज़ करना है, जब हमारे पास जो सेकंड स्टेप का रेट कांस्टेंट है वो क्या है, ज़्यादा है, ज़्यादा है in comparison to first reaction का rate constant. Okay, K two is greater than greater than K one. और हम क्या कह सकते हैं कि बी बहुत थोड़े टाइम के लिए बन रहा है, means B is in transient state. Okay, suppose यहाँ से हमने बी की कॉन्सेंट्रेशन निकालनी है। ओके, बी की कॉन्सेंट्रेशन निकालनी है, means D B by D T को हम क्या पुट करते हैं, जीरो पुट करते हैं। Okay, D B by D T is equal to zero. D B by D T यहाँ से क्या आएगा, के वन इंटू ए की concentration minus K two into B की कॉन्सेंट्रेशन। ये किसको, इसको हम जीरो पुट कर देंगे। ओके, सो बी की कॉन्सेंट्रेशन हमारे पास कितनी आ गई, K one A divided by K two.
Okay, यहाँ से हम अपनी इंटरमीडिएट की जो कॉन्सेंट्रेशन है वो निकाल सकते हैं। ओके, सो दो Approaximation methods है हमारे पास, pre Equillibration method and steady state approximation. Okay, अब हम नेक्स्ट जो भी आज हमने किया है Kinetics of complex reactions, पहले हमने किया था Consecutive reactions, फिर हमने Parallel reactions किया, फिर हमने ये Approaximation methods की। ओके, इनके बेस जब हम क्वेश्चंस देख रहे हैं। यस फ्रेंड्स, अब हम कर रहे हैं previous year questions. First question है SSA can be apply to, हम इन चारों में से किस पे SSA लगा सकते हैं? यस, SSA पे SSA कब लगता है? जब हमारे पास जो सेकंड रिएक्शन होती है उसका रेट ज़्यादा हो फर्स्ट रिएक्शन से, रेट कांस्टेंट। ओके, सो इसमें देखो ए में फर्स्ट का है टेन पावर फाइव, सेकंड का है टेन पावर एट, सेकंड का ज़्यादा है सो हम लगा सकते हैं। बी में ten power five, ten power three, second step का कम है सो नहीं लगा सकते। इसमें बराबर है, नहीं लगा सकते। इसमें टेन पावर टू है फर्स्ट का, टेन पावर सिक्स है सेकंड का, ज़्यादा है मीन्स लगा सकते हैं। ओके, सो हम ए, ए पे भी लगा सकते हैं एंड डी पे भी लगा सकते हैं SSA. ओके, जून 2014 में ये क्वेश्चन आया हुआ है। नेक्स्ट हमारे पास सेकंड क्वेश्चन है, ए प्लस बी से आई बन रहा है एंड then आई से हमारे पास पी बन रहा है। ओके, आई से पी बन रहा है। अब देखो ए प्लस बी से जो हमारे पास बन रहा है ना आई, उसका हमें रेट कांस्टेंट दिया हुआ है, फॉरवर्ड रिएक्शन का के वन है, बैकवर्ड रिएक्शन का के माइनस वन है। ओके, हमने पता क्या करना है, rate constant of the product formation. Okay, so product formation के लिए अगर हम देखें, जैसे अगर हम लगाएं यहाँ पे minus D minus D I by D T is equal to D P by D T, okay, is equal to K two into I की कॉन्सेंट्रेशन। ओके, ये इसके इक्वल ही आएगा ना, के टू इंटू आई की concentration, D I by D T, K two into I की कॉन्सेंट्रेशन के इक्वल ही आएगा। अब हमने क्या निकालना है, rate constant of the product formation. Product formation के लिए अगर हम D P by D T निकालते हैं, D P by D T, तो वो किसके इक्वल होता है, रिएक्टेंट की कॉन्सेंट्रेशन की। ओके, ये के क्या है हमारे पास, जो हमारे पास नेट रिएक्शन है हम उसका रेट कांस्टेंट मान लिया। ओके, के इंटू ए की कॉन्सेंट्रेशन, बी की कॉन्सेंट्रेशन। ओके, सो अब देखो आप यहाँ से हमारे पास D P by D T K two into I की कॉन्सेंट्रेशन आया। ओके, अगर हम आई की कॉन्सेंट्रेशन यहाँ से निकालें तो यहाँ से आई की कॉन्सेंट्रेशन कितनी आ जाएगी, K one upon K minus one. ये क्या इक्विलिब्रियम कांस्टेंट है, ये किसके इक्वल है, आई की कॉन्सेंट्रेशन डिवाइडेड बाई ए की कॉन्सेंट्रेशन बी की कॉन्सेंट्रेशन। ओके, सो अब देखो यहाँ से आई की कॉन्सेंट्रेशन किसके इक्वल आ गई, K one upon K minus one, A की कॉन्सेंट्रेशन बी की कॉन्सेंट्रेशन। ओके, अब हम आई की कॉन्सेंट्रेशन यहाँ पे पुट कर देते हैं तो हमारे पास D P by D T किसके इक्वल आ गया, K two into K one divided by K minus one, A की कॉन्सेंट्रेशन बी की कॉन्सेंट्रेशन। ओके, ये ए की कॉन्सेंट्रेशन बी की कॉन्सेंट्रेशन तो हमारे पास है ही, हमने अकेला क्या निकालना है, रेट कांस्टेंट निकालना है। ओके, जो प्रोडक्ट फॉर्मेशन का रेट कांस्टेंट है, प्रोडक्ट फॉर्मेशन का रेट कांस्टेंट क्या है ये। ओके, सो हमने इसकी वैल्यू निकालनी है, K two into K one upon K, K minus one. So आपने क्या करना है, ten into ten raised power five divided by ten raised power four. Okay, आपके पास कितना आ जाएगा, हंड्रेड।
आंसर क्या आ जाएगा हंड्रेड। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक्स से वाई बन रहा है, वाई से जेड बन रहा है, आपने टाइम पता करना है, find the time required for Y to reach its maximum concentration. Okay, means हमने क्या पता करना है, जब वाई मैक्सिमम कंसंट्रेशन पे पहुंच गया वो वाला टाइम पता करना है, मीन्स टी मैक्स। ओके, मैंने टी मैक्स का आपको फॉर्मूला बताया ही था, टी मैक्स का फॉर्मूला क्या होता है, यस, टी मैक्स का फॉर्मूला क्या होता है, T max is equal to one upon K two minus K one ln of K two upon K one. Okay, आपको कुछ नहीं करना, आप, आपको के वन दिया हुआ है, के टू दिया हुआ है, यस वैल्यूज फिल करनी है। ये गेट में क्वेश्चन आया हुआ है, कैलकुलेटर अलाउड होता है, सो आप आराम से कैलकुलेशन कर सकते हो। Okay, one upon K two minus K one ln of K two upon K one, बार बार बोली जाओ, जो भी रिजल्ट्स केमिकल Kinetics में आ रहे हैं ना, तीन दिन हो गया, थर्ड डे है। ओके, जो भी आपके पास रिजल्ट्स आ रहे हैं, बस मतलब कि पूरा दिन बोलते जाओ बोलते जाओ, अपने आप याद हो जाएंगे। Okay, T max is equal to one upon K two minus K one ln of K two upon K one. So अगर आप निकालोगे ना, आपके पास आंसर आ जाएगा one point five seven. Okay, K one की वैल्यू पुट कर देना, के टू की वैल्यू पुट कर देना। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास फोर्थ क्वेश्चन, इसमें देखो क्या है हमारे पास, ई प्लस एस से ई एस बन रहा है, ई एस से पी प्लस ई बन रहा है। हमने निकालना है ओवरऑल जो हमारे पास रिएक्शन हो रही है उसका रेट कांस्टेंट निकालना है, और हम कह सकते हैं equilibrium constant for the overall reaction. Okay, अगर आपके पास मल्टी स्टेप्स में रिएक्शन होती है ना, ओके, अगर आपके पास मल्टी स्टेप्स में रिएक्शन हो रही है और उसका आप के निकालना चाहते हो, ओके, के निकालना चाहते हो, के इक्विलिब्रियम निकालना चाहते हो, तो वो क्या होता है, इस रिएक्शन का के इक्विलिब्रियम मल्टीप्लाई बाय इस रिएक्शन का के इक्विलिब्रियम। ओके, इस रिएक्शन का क्या है आपके पास, यस, हमारे पास अगर हम टोटल के निकालें वो क्या हो जाएगा, K equilibrium one into K equilibrium two. Okay, अगर आपके पास थ्री रिएक्शन हैं तो K equilibrium one into K equilibrium two into K equilibrium three. Okay, ये शॉर्ट ट्रिक है, आप वैसे निकालोगे है ना, पूरा निकालोगे जैसे हमने पहले निकाला है, वैसे भी आपके पास सेम आंसर ही आएगा। ओके, सो के इक्विलिब्रियम वन कितना है, यहाँ पे देखो K one upon K two forward divided by backward into K three divided by K four. Okay, ये आपके पास आंसर आ जाएगा K one K three divided by K two K four. ये भी प्रीवियस ईयर आया हुआ है। ओके, नेक्स्ट हमारे पास है, आपको ये तीन रिएक्शंस दी हुई हैं। फर्स्ट टू रिएक्शंस में आपको बोला गया है कि आप ये जो पहली दो रिएक्शन है ये फास्ट हैं, थर्ड रिएक्शन स्लो है। ओके, आपने ओवरऑल रेट पता करना है, आपने ओवरऑल रेट पता करना है। ओके, सो जो रेट होगा वो स्लो स्लो स्टेप पे डिपेंड करेगा। ओके, सो हम क्या लिख सकते हैं, rate is equal to K three into A two की कंसनट्रेशन, सी की कंसनट्रेशन। ओके, बट अगर हम देखें ए टू भी हमारे पास क्या है, इंटरमीडिएट है, सी भी इंटरमीडिएट है। हमने स्टार्टिंग में तो रिएक्शन सिर्फ और सिर्फ ए से स्टार्ट की है और हमने बीच में बी डाला है, जो हमारे पास ए टू है एंड सी है, ये दोनों क्या इंटरमीडिएट्स हैं। सो हमने ए टू की कंसनट्रेशन भी निकालनी है, सी की कंसनट्रेशन भी निकालनी है। अगर आप फर्स्ट रिएक्शन देखो, फर्स्ट रिएक्शन यहाँ से हमारे पास क्या है, ये के वन क्या दिया हुआ है आपको, इक्विलिब्रियम कांस्टेंट दिया हुआ है। ओके, सो के वन किसके इक्वल है, ए की कंसनट्रेशन, ए टू की कंसनट्रेशन डिवाइडेड बाय ए की कंसनट्रेशन का स्क्वायर। यहाँ से ए टू की कंसनट्रेशन आ गई के वन इंटू ए की कंसनट्रेशन का स्क्वायर। ओके, अगर हम सेकेंड रिएक्शन देखते हैं, ये के टू इक्विलिब्रियम कांस्टेंट किसके इक्वल है, K two is equal to C की कंसनट्रेशन डिवाइडेड बाय ए की कंसनट्रेशन इंटू बी की कंसनट्रेशन। सो सी की कंसनट्रेशन कितनी आ गई, के टू इंटू ए की कंसनट्रेशन बी की कंसनट्रेशन। ओके, आप ए टू की कंसनट्रेशन यहाँ पे पुट कर दो, सी की कंसनट्रेशन पुट कर दो, तो आपके पास रेट क्या आ जाएगा, K one K two K three A की कंसनट्रेशन का क्यूब इंटू बी की कंसनट्रेशन। ओके, मीन्स कौन सी ऑप्शन करेक्ट होगी, ए ऑप्शन करेक्ट होगी। ओके, आपने ऐसे ही करना है जब भी आपके पास ऐसे ऐसे के क्वेश्चंस आए या फिर आपके पास इक्विलिब्रियम Approaximation method के क्वेश्चंस आए, वो सब क्वेश्चंस आपने ऐसे ही करने हैं। ओके, और हम नेक्स्ट क्वेश्चन देख रहे हैं। यस फ्रेंड्स, नेक्स्ट क्वेश्चन में आपको दिया हुआ है ए प्लस बी से सी बन रहा है, रिवर्सिबल रिएक्शन है, K one and K two rate constant है, बी प्लस सी से डी बन रहा है, आपने D, D D by D T पता करना है। ओके, सो अब देखो जो सी है वो इंटरमीडिएट है, मीन्स हम, हमने क्या करना है, D C by D T को जीरो के इक्वल रखना है। Okay, so D C by D T निकालो कितना आएगा, दोनों रिएक्शंस को मिला के D C by D T कितना आएगा। अगर हम यहाँ से फॉरवर्ड स्टेप देख रहे हैं तो D C by D T किसके इक्वल आएगा, के वन ए की कंसनट्रेशन बी की कंसनट्रेशन। ओके, अगर हम रिवर्सिबल स्टेप देख रहे हैं, मीन्स बैकवर्ड रिएक्शन देख रहे हैं, तो किसके इक्वल आएगा, minus K two into C. Okay, अगर हम ये देख रहे हैं तो यहाँ पे कितना आएगा, minus K three into B की कंसनट्रेशन सी की कंसनट्रेशन, हमने इसको जीरो के इक्वल रखना है। ओके, सो अब यहाँ से देखो अगर आप ये दोनों उधर ले जाओ, सिंप्लीफाई करो, तो सी की कंसनट्रेशन क्या आ जाएगी, के वन इंटू ए की कंसनट्रेशन बी की concentration divided by K two plus K three B. Okay, K two plus K three B, ये आ जाएगा आपके पास। अब देखो ये सी की कंसनट्रेशन आ गई, हमने निकालना क्या है, D D by D T, D D by D T, D D by D T किसके इक्वल है, के थ्री बी की कंसनट्रेशन सी की कंसनट्रेशन। ओके, सो अब देखो के थ्री बी की कंसनट्रेशन सी की कंसनट्रेशन पुट कर देते हैं, ए इंटू बी की concentration divided by K two plus K three B. So आपके पास आंसर क्या आ गया, के वन के थ्री ए की कंसनट्रेशन बी की कंसनट्रेशन का square divided by K two plus K three B की कंसनट्रेशन। ओके, <clears throat> ये क्या आ गया आपके पास, D D by D T, D D by D T. Okay, ये आपने ऐसे निकालना होता है। Okay, according to steady state approximation हम, हमने जो इंटरमीडिएट है उसकी उसकी D C by D T को जीरो के इक्वल रख दिया। Okay, so D C by D T equal to zero से हमने सी की कंसनट्रेशन पता कर ली, सी की कंसनट्रेशन हमने यहाँ पे पुट कर दी, तो वो क्या आ गया हमारे पास, D D by D T. Okay, हम नेक्स्ट क्वेश्चन देख रहे हैं। इस क्वेश्चन में देखो एक्स से वाई बन रहा है, एक्स से जेड बन रहा है, मीन्स कौन सा क्वेश्चन है ये, पैरेलल रिएक्शंस का। ओके, आपको के वन की वैल्यू दी हुई है, वाई अपॉन जेड की वैल्यू दी हुई है, आपने के टू निकालना है। ये मैंने बताया ही था कि के वन अपॉन के टू किसके इक्वल होते हैं, वाई की कॉन्सेंट्रेशन डिवाइडेड बाई जेड की कॉन्सेंट्रेशन। ओके, अब के वन कितने, ten raise power minus four divided by K two हमने निकालना है, वाई अपॉन जेड की कॉन्सेंट्रेशन कितनी, रेशो कितनी दी हुई है, one upon four. So K two कितना आ गया यहाँ से, four into ten raise power minus four. देखो कितना आसान क्वेश्चन है, नेट में आया हुआ है। ओके, सो के टू कितना आ गया, four into ten power minus four. Next देखो, ए से बी बन रहा है, ए से ही सी बन रहा है, के वन दिया हुआ है, के टू दिया हुआ है, आपने परसेंटेज डिस्ट्रीब्यूशन बताना है दोनों का, मीन्स बी का एंड सी का परसेंटेज डिस्ट्रीब्यूशन बताना है। सो अगर हम परसेंटेज ऑफ बी निकालें, बी की परसेंटेज कितनी होगी, K one upon K one plus K two into hundred. Okay, K one कितना है हमारे पास, one point two six into ten raise power minus four divided by one point two six into ten power minus four plus three point eight into ten power minus five into hundred. ये आपके पास आ जाएगा seventy seven percent. Okay, percentage of C कैसे निकालोगे, K two upon K one plus K two into hundred is equal to three point eight into ten power minus five divided by three point eight into ten power minus five plus one point two six into ten power minus four. ये कितना आ जाएगा, twenty three percent. Okay, so ये हमने आज जो भी किया, क्या कुछ किया, सबसे पहले हमने किया था Kinetics of Consecutive reactions, फिर हमने पैरेलल रिएक्शंस किया, फिर हमने किए जो भी हमारे पास Approaximation methods थे। ओके, फिर उन, उसके बाद हमने जो भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस आए हुए हैं, मैं हर एक टाइप का एक एक करवा देती हूँ। ओके, सो मीन्स इनके अलावा और भी काफ़ी क्वेश्चंस आए हुए हैं, बट वो सिमिलर ही हैं, वो उनकी आप खुद से प्रैक्टिस कर लेना। ओके, मैंने प्रीवियस वीडियो में मीन्स पार्ट टू में आपको सारे प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर्स दे रखे हैं। ओके, टू थाउजेंड फिफ्टीन से लेके फिफ्टीन के दोनों, सिक्सटीन के दोनों, सेवनटीन के दोनों एंड एटीन के दोनों। ओके, सो ये आपके पास इतने पेपर्स हैं, उनमें से आप और प्रैक्टिस कर लीजिए। ओके, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक कीजिए, अगर आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कीजिए एंड शेयर कीजिए। Thank you.